हमारे सारे टेस्ट Normal हैं और डॉक्टर फिर भी हमें कंसीव नहीं हो पा रहा। इस समस्या के साथ कई दंपत्ति मेरे ओपीडी में आते हैं और इसीलिए मैंने आज वीडियो बनाने के लिए ये विषय चुना है, यानी कि सारे टेस्ट Normal होने पर भी कंसीव क्यों नहीं हो पाता है। इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्योंकि इसमें जो मैंने आपको बातें बताई हैं उसे जानकर आपको अपने ट्रीटमेंट, अपने इलाज में एक नई दिशा मिलेगी और आप कॉन्फिडेंस के साथ जो है वो नेक्स्ट स्टेप ले पाएंगे। Unexplained infertility, infertility के जो फील्ड है उसमें सबसे ज़्यादा परेशान करने वाला कंडीशन। इसमें सारी रिपोर्ट्स Normal आती हैं। मुख्यतः जो तीन हम fertility test करते हैं, यानी कि फैलोपियन ट्यूब्स एचएसजी टेस्ट में खुली आ रही है, सीमन टेस्ट Normal आ रहा है और महिला का ओव्यूलेशन यानी एग बन के रप्चर होने की प्रोसेस Normal चल रही है। दंपत्ति ट्राई भी कर रहे हैं परंतु वो कंसीव नहीं कर पा रहे हैं। सबसे पहले इसमें ये जानना आवश्यक है कि ऐसा नहीं है कि कोई समस्या नहीं है। जी हाँ, आपके टेस्ट भले ही Normal आ रहे हैं, पर हो सकता है कि कुछ समस्या हो जो कि सूक्ष्म स्तर पे हो। हमें सूक्ष्म स्तर पे जाके समझना पड़ेगा कि कंसीव आखिर कैसे होता है। कंसीव होने की प्रोसेस में जब वीर्य से इजैक्यूलेट से स्पर्म निकलते हैं, वो वेजाइना में डिपॉजिट होते हैं। वहां से ये स्पर्म्स छूटते हैं और जो यूट्रस का माउथ होता है सर्विक्स, उसको क्रॉस करके यूट्रस के अंदर जाते हैं। इसके बाद ये जो 5 माइक्रोन का स्पर्म है ये अपनी गतिशीलता के कारण दोनों फैलोपियन ट्यूब्स के अंदर जाता है। यदि उस समय ओव्यूलेशन हुआ है और फैलोपियन ट्यूब के अंदर वो एग उस समय मौजूद है, तब उसमें से एक स्पर्म जो है वो एग के अंदर चला जाता है। इस प्रोसेस को फर्टिलाइजेशन या निषेचन कहते हैं। इसके बाद ये जो फर्टिलाइज्ड एग है ये डिवाइड करने लगता है। ये पूरी प्रोसेस फैलोपियन ट्यूब के अंदर हो रही है। एग का साइज है 140 माइक्रोन यानी सुई की नोक के बराबर। स्पर्म का साइज उससे 100 गुना छोटा यानी कि 4 माइक्रोन। यानी ये जो पूरी प्रोसेस है स्पर्म का सर्विक्स को क्रॉस करना, यूट्रस के अंदर जाना, फैलोपियन ट्यूब में जाना, वहां पर एग का होना, एग और स्पर्म का आपस में मिलना, उसके बाद एम्ब्रियो का फॉर्मेशन, ये पूरी चीजें हमारी नजरों से छुपी हुई हैं। कोई भी ऐसा टेस्ट नहीं है जिसमें हम ये बॉडी के अंदर होने वाली प्रोसेस रियल टाइम में बॉडी के बाहर देख पाए। हम क्या देख पाते हैं? हम केवल ये देख पाते हैं कि वीर्य में शुक्राणु कैसे हैं, हम ये देख पाते हैं कि एग बन के रप्चर हो रहा है, हम ये देख पाते हैं कि फैलोपियन ट्यूब्स अंदर से खुली हैं एचएसजी के द्वारा, परंतु ये दोनों का आपस में इंटरेक्शन कैसा हो रहा है ये हमारी आंखों से अभी तक सारे टेस्ट की अवेलेबिलिटी के बावजूद छुपा हुआ है। इसीलिए जब किसी के सारे टेस्ट Normal आते हैं और कंसीव नहीं होता तो मेरा सबसे पहला उनसे यही स्टेटमेंट रहता है कि ऐसा नहीं है कि कोई Problem नहीं है, हम Problem तक नहीं पहुंच पाए हैं। तो आइए अब जानते हैं कि कौन से वो प्रॉब्लम्स हैं जिससे unexplained infertility होती है। मुख्यतः ये दो तरह के प्रॉब्लम्स हैं। पहला होता है मैकेनिकल, दूसरा होता है माइक्रोस्कोपिक।
मैकेनिकल कारण यानी कई बार फेलोपियन ट्यूब अंदर से तो खुली रहती है, एचएसजी में आता है दोनों ट्यूब्स खुली हैं, परंतु ट्यूब में कोई बाहरी रुकावट रहती है। कई बार adhesions, endometriosis, pelvic inflammatory disease, बच्चेदानी ट्यूब्स की ट्यूबरकुलोसिस, इन सारी तकलीफों की वजह से अंडा ओवरी से तो निकलता है परंतु फेलोपियन ट्यूब के अंदर नहीं पहुंच पाता। ऐसी स्थिति में हम डायग्नोस्टिक लैप्रोस्कोपी एंड प्रोसीड यानी हम पेट के अंदर एक दूरबीन डालते हैं, फेलोपियन ट्यूब के आसपास यदि कोई जाला है, कोई एडहेजन्स हैं, वो ट्यूब से कुछ दूर है तो उसे Normal करते हैं और ऐसे कपल्स को फिर प्रेगनेंसी कंसीव हो सकती है। दूसरा कारण है माइक्रोस्कोपिक। माइक्रोस्कोपिक यानी सूक्ष्म स्तर पे। माइक्रोस्कोपिक तीन कारण होते हैं। पहला कारण होता है सर्वाइकल फैक्टर, यानी कि जो बच्चेदानी का माउथ है, सर्विक्स, उसमें कुछ ऐसी प्रॉब्लम है कि स्पर्म्स उसको क्रॉस नहीं कर पा रहे हैं। इस चीज को हम सर्वाइकल फैक्टर infertility कहते हैं और इसका बहुत ही सिंपल ट्रीटमेंट होता है कि जिस समय एग ओव्यूलेट हो रहा है उस समय हम स्पर्म्स को सर्विक्स को बाईपास करके डायरेक्टली यूट्रस में ट्रांसफर करते हैं, जिसे हम आईयूआई कहते हैं। आईयूआई प्रोसीजर की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, जिसे आप समझ सकते हैं। दूसरा कारण होता है फर्टिलाइजेशन फेलियर। फर्टिलाइजेशन फेलियर से मतलब है कि एग और स्पर्म करीब तो आ रहे हैं, ट्यूब में कोई इंटरनल या एक्सटर्नल ब्लॉक्स नहीं है, सर्विक्स को भी क्रॉस करके स्पर्म्स अंदर जा रहे हैं, पर वो किसी कारण से एग से फ्यूज नहीं हो पा रहे हैं। ऐसी स्थिति में जो हमें ट्रीटमेंट करना पड़ता है वो है टेस्ट ट्यूब बेबी। कुछ रेयर कंडीशंस में प्रॉब्लम होती है इम्प्लांटेशन फेलियर, यानी एम्ब्रियो शरीर में बन भी रहा है पर वो यूट्रस के अंदर चिपक नहीं पा रहा। लकीली ये प्रॉब्लम रेयर होती है। अगर हम unexplained infertility के केसेस देखेंगे, 100 केसेस में से जो मेरा अनुभव है उसमें 30 से 40% में एक्सटर्नल ट्यूबल ब्लॉक एक कारण होता है। 20 से 25% केसेस में सर्वाइकल फैक्टर यानी यूट्रस के माउथ के अंदर ऐसे कुछ तत्व होते हैं जो स्पर्म्स को अंदर नहीं जाने देते, और बचे हुए 20 से 30% केसेस में टेस्ट ट्यूब बेबी की आवश्यकता होती है क्योंकि ये फर्टिलाइजेशन फेलियर के केसेस होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट टेस्ट जो आपको करना चाहिए unexplained infertility में वो होता है एएमएच। एएमएच यानी कि एंटी मुलेरियन हार्मोन। यदि आपका एंटी मुलेरियन हार्मोन का लेवल Normal है, ओवरी में एग्स अच्छे हैं, तब आप छोटे ट्रीटमेंट के लिए जा सकते हैं, कुछ समय तक आप और Normal के लिए भी वेट कर सकते हैं। परंतु यदि एएमएच लेवल ड्रॉप हो रहा है तब आपको unexplained infertility के लिए एक प्रॉपर रिप्रोडक्टिव मेडिसिन स्पेशलिस्ट के पास जाकर अपने केस को इन टोटल चेकअप करा के और उचित इलाज लेना चाहिए। यानी कि unexplained infertility के केसेस में सबसे पहली बात ध्यान रखिए, प्रॉब्लम है या तो मैकेनिकल या माइक्रोस्कोपिक है। मैकेनिकल प्रॉब्लम्स का हम लैप्रोस्कोपी से इलाज कर देते हैं, माइक्रोस्कोपिक प्रॉब्लम्स का पहले 2 या 3 बार आईयूआई ट्राई करते हैं, यदि वो भी फेल होता है तो हम ये एज्यूम करते हैं कि ये फर्टिलाइजेशन फेलियर है और टेस्ट ट्यूब बेबी यानी आईवीएफ की सलाह दी जाती है। आशा करती हूँ कि ये जानकारी आप सबके लिए उपयोगी सिद्ध होगी। धन्यवाद।